आज के इस वीडियो में हम देखेंगे GK से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न, जिसमें मैंने 40 क्वेश्चंस लिए जो आपके आने वाले सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। और इस वीडियो का जो PDF लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आज के जो हमारे क्वेश्चन है वो बिल्कुल बेसिक प्रश्न है, तो वीडियो को हम शुरू करते हैं। Let's start the video. तो अब हम क्वेश्चंस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, भारत का सबसे बड़ा शहर कौन है? तो भारत का सबसे बड़ा जो शहर है वो कौन सा है? तो मुंबई जो है भारत का सबसे बड़ा शहर है। तो आंसर क्या है यहाँ पे ए, मुंबई। क्वेश्चन नंबर दो, भारत में कुल कितने राज्य हैं? तो भारत में जो है कुल कितने राज्य हैं? तो भारत में कुल 28 राज्य हैं और 8 जो है केंद्र शासित प्रदेश हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, भारत की सबसे लंबी नदी कौन है? तो भारत की सबसे लंबी नदी जो है वो कौन सी है? तो गंगा जो है भारत की सबसे लंबी नदी है। तो आंसर क्या है यहाँ पे डी, गंगा। गंगा की जो लंबाई है वो कितनी है? तो इसकी जो लंबाई है वो 2510 किलोमीटर की जो है इसकी लंबाई है। क्वेश्चन नंबर चार, भारत की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? तो भारत की जो सबसे चौड़ी नदी है ये कौन सी है? तो ब्रह्मपुत्र जो है भारत की सबसे चौड़ी नदी है। तो आंसर क्या है यहाँ पे ए, ब्रह्मपुत्र। क्वेश्चन नंबर पांच, भारत की सबसे ऊंची मीनार है। तो भारत की सबसे ऊंची मीनार जो है कौन सी है? तो कुतुब मीनार जो है भारत की सबसे ऊंची मीनार है। तो आंसर क्या है यहाँ पे बी, कुतुब मीनार। क्वेश्चन नंबर छह, भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? तो भारत का सबसे लंबा जो बांध है ये कौन सा है? तो हीराकुंड बांध जो है भारत का सबसे लंबा बांध है। तो आंसर क्या यहाँ पे सी, हीराकुंड बांध। और हीराकुंड बांध जो है किस राज्य में पड़ता है? तो ये उड़ीसा राज्य में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर सात, भारत की सबसे ऊंची मूर्ति है। तो भारत की सबसे ऊंची मूर्ति कौन सी है? तो स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है भारत की सबसे ऊंची मूर्ति है। तो आंसर क्या यहाँ पे C, Statue of Unity. Statue of Unity जो है किस राज्य में स्थित है? तो गुजरात राज्य के केवड़िया में स्थित है। क्वेश्चन नंबर आठ, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली जो पहली भारतीय महिला थी वो कौन थी? तो कमलजीत सिंधु थी। तो आंसर क्या यहाँ पे A, Kamaljeet Sindhu. Question number नौ, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली जो पहली भारतीय महिला थी वो कौन थी? तो बचेंद्री पाल थी। तो आंसर क्या यहाँ पे सी, बचेंद्री पाल। क्वेश्चन नंबर दस, भारत की प्रथम महिला आईपीएस कौन थी? तो भारत की प्रथम महिला जो आईपीएस थी वो कौन थी? तो किरण बेदी जो है भारत की पहली महिला आईपीएस है। तो आंसर क्या यहाँ पे बी, किरण बेदी।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो भारत की पहली महिला राज्यपाल जो थी वो कौन थी? तो सरोजनी नायडू जो है भारत की पहली महिला राज्यपाल थी। तो आंसर क्या यहाँ पे A, Sarojini Naidu. Question number बारह, सर्वोच्च न्यायालय में प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? तो सर्वोच्च न्यायालय में प्रथम महिला जो न्यायाधीश थी वो कौन थी? तो एम फातिमा बीवी थी। तो आंसर क्या है यहाँ पे C, M Fatima Beevi. Question number तेरह, जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कब बने थे? तो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जो है ये किस तारीख को जो है भारत के प्रधानमंत्री बने थे? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री बने थे, जिस दिन जो है हमारा भारत देश आजाद हुआ था। तो आंसर क्या यहाँ पे बी, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। क्वेश्चन नंबर चौदह, भारत में प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन बनी थी? तो भारत में प्रथम महिला जो प्रधानमंत्री थी वो कौन बनी थी? तो इंदिरा गांधी जो है भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री बनी थी। तो आंसर क्या यहाँ पे C, Indira Gandhi. Question number पंद्रह, भारत के प्रथम राष्ट्रपति हैं। तो भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। तो आंसर क्या यहाँ पे B, doctor Rajendra Prasad. Question number सोलह, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन था? तो नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले जो प्रथम भारतीय थे वो कौन थे? तो रविंद्रनाथ टैगोर थे। तो आंसर क्या यहाँ पे डी, रविंद्रनाथ टैगोर। और इनको किस क्षेत्र में मिला था? तो साहित्य के क्षेत्र में मिला था उन्नीस सौ तेरह में। क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो संस्थापक थे वो कौन थे? तो ए ओ ह्यूम जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक थे। तो आंसर क्या यहाँ पे A, A O Hume. Question number अठारह, प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री। तो प्रथम भारतीय जो अंतरिक्ष यात्री थे वो कौन थे? तो राकेश शर्मा जो है प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री थे। तो आंसर क्या है यहाँ पे A, Rakesh Sharma. Question number उन्नीस, भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री। तो भारत की प्रथम महिला जो मुख्यमंत्री थी वो कौन थी? तो श्रीमती सुचेता कृपलानी जो है भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी। तो आंसर क्या यहाँ पे D, Shrimati Sucheta Kripalani. Question number बीस, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति। तो भारत की प्रथम महिला जो राष्ट्रपति थी वो कौन थी? तो श्रीमती प्रतिभा पाटिल थी। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे A, Shrimati Pratibha Patil. Question number इक्कीस, शतरंज में प्रथम विश्व चैंपियन भारतीय कौन है? तो शतरंज में प्रथम विश्व चैंपियन जो भारतीय है वो कौन है? तो विश्वनाथ आनंद है। तो आंसर क्या यहाँ पे सी, विश्वनाथ आनंद।
क्वेश्चन नंबर बाईस, भारत के सबसे पहले गृह मंत्री कौन थे? तो भारत के सबसे पहले जो गृह मंत्री हैं वो कौन थे? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जो है भारत के सबसे पहले गृह मंत्री थे। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? C, Sardar Vallabh Bhai Patel. Question number तेईस, भौतिकी विज्ञान में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय। तो भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले जो प्रथम भारतीय थे वो कौन थे? तो सीवी रमन थे। तो आंसर क्या यहाँ पे? A, CV Raman. Question number चौबीस, चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय। तो चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले जो प्रथम भारतीय थे वो कौन थे? तो डॉक्टर हरगोविंद खुराना थे। तो आंसर क्या यहाँ पे? C, doctor Hargobind Khorana. Question number पच्चीस, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय। तो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो अमर्त्य सेन थे। तो आंसर क्या है यहाँ पे? B, Amartya Sen. Question number छब्बीस, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला है। तो नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली जो प्रथम भारतीय महिला है वो कौन है? तो मदर टेरेसा है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? B, Mother Teresa. Question number सत्ताईस, भारत रत्न प्राप्त करने वाली प्रथम महिला। तो भारत रत्न प्राप्त करने वाली जो पहली महिला है वो कौन है? तो श्रीमती इंदिरा गांधी है। तो आंसर क्या है यहाँ पे? B, Shrimati Indira Gandhi. Question number अट्ठाईस, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का गहरा केसरिया रंग क्या दर्शाता है? तो राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का जो गहरा केसरिया रंग है वो क्या दर्शाता है? तो ताकत और साहस को दर्शाता है। तो आंसर क्या यहाँ पे? ए, ताकत और साहस। क्वेश्चन नंबर उनतीस, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में सबसे ऊपर कौन सा रंग रहता है? तो राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में जो है सबसे ऊपर कौन सा रंग रहता है? तो गहरा केसरिया रंग रहता है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, गहरा केसरिया रंग। क्वेश्चन नंबर तीस, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का सफेद पट्टी किस बात का संकेत है? तो राष्ट्रीय ध्वज के तिरंगे का जो सफेद पट्टी है वो किस बात का संकेत है? तो शांति और सत्य का संकेत है। तो आंसर क्या है यहाँ पे? सी, शांति और सत्य का। क्वेश्चन नंबर इकतीस, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का हरा रंग क्या दर्शाता है? तो राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का जो हरा रंग है वो क्या दर्शाता है? तो विकास और उर्वरता को दर्शाता है। तो आंसर क्या है यहाँ पे? बी, विकास और उर्वरता। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे के चक्र में कितनी तिलियां हैं? तो राष्ट्रीय ध्वज के तिरंगे में चक्र में जो है कितनी तिलियां हैं? तो चौबीस तिलियां हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, चौबीस। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप कब अपनाया था? तो भारत की संविधान सभा ने जो राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप है ये कब अपनाया था? तो बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया था। तो आंसर क्या यहाँ पे? ए, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। तो भारत का जो राष्ट्रीय पक्षी है वो क्या है? तो मोर है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? बी, मोर।
क्वेश्चन नंबर पैंतीस, भारत का राष्ट्रीय पुष्प है। तो भारत का राष्ट्रीय पुष्प क्या है? तो कमल जो है भारत का राष्ट्रीय पुष्प है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, भारत का राष्ट्रीय पेड़ है। तो भारत का राष्ट्रीय पेड़ क्या है? तो बरगद जो है भारत का राष्ट्रीय पेड़ है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, भारत का राष्ट्रीय गान है। तो भारत का जो राष्ट्रीय गान है वो क्या है? तो जनगण मन जो है भारत का राष्ट्रीय गान है। तो आंसर क्या है यहाँ पे? बी, जनगण मन। और राष्ट्रीय गान के गाने की जो अवधि है वो क्या है? तो बावन सेकंड में जो है राष्ट्रीय गान को गाया जाता है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, भारत का राष्ट्रीय नदी है। तो भारत की जो राष्ट्रीय नदी है वो क्या है? तो गंगा जो है भारत की राष्ट्रीय नदी है। तो आंसर क्या है यहाँ पे? D, Ganga. क्वेश्चन नंबर उनतालीस, भारत की राष्ट्रीय जलीय जीव है। तो भारत की जो राष्ट्रीय जलीय जीव है वो क्या है? तो डॉल्फिन जो है भारत की राष्ट्रीय जलीय जीव है। क्वेश्चन नंबर चालीस, भारत की राष्ट्रीय पशु है। तो भारत का जो राष्ट्रीय पशु है वो क्या है? तो बाघ जो है भारत का राष्ट्रीय पशु है।